हेलो नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel technical with SAS में। दोस्तों हाजिर है हम आप लोगों के लिए एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, जो कि CITS admission 2023 के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। दोस्तों जैसा कि आप सभी लोगों के बार बार इसमें आ रहे थे कि सर हमारा फाइनल एडमिशन कब होगा, हमने provisional admission ले लिया फर्स्ट राउंड में ही, सेकंड राउंड में, थर्ड राउंड में, सर अब हमारा कब होगा फाइनल एडमिशन। फाइनल एडमिशन के लिए बहुत ज़्यादा आप लोगों की डिमांड आ रही थी, मैसेज कर रहे थे, कमेंट कर रहे थे। तो दोस्तों मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं आपका जो है एटलीस्ट आपका जो है फाइनल एडमिशन कब तक होगा, तब तक आप लोग जो है तैयार हो जाइए। तो दोस्तों मैं आप लोग को अभी एक बात इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दे रहा हूं, क्योंकि मैं जो आपको जानकारी देने वाला हूं ये अभी आपकी कोई ऑफिशियली नहीं है, आपकी एक तरह से कह लीजिए टेंटेटिव डेट है। टेंटेटिव मतलब संभावित, टेंटेटिव को संभावित बोलते हैं, टेंटेटिव डेट है। लेकिन मैं जो जानकारी दूंगा वो दोस्तों आपके लोगों के लिए लगभग हंड्रेड परसेंट सही होगी। तो जैसा कि दोस्तों मैंने पहले ही आप लोगों को बताया था, बताया था कि थर्ड राउंड की काउंसलिंग जब खत्म होगी तभी आपका फाइनल एडमिशन स्टार्ट होगा। कुछ कॉलेज जो है अपने जो है स्टूडेंट को मेल कर दिए हैं, कुछ बच्चों ने हमें बताया, कुछ बच्चों को जो है मेल करने के बाद कुछ बच्चे कुछ बच्चों ये कह रहे हैं कि सर हमारा जो कॉलेज मिला है उसकी मेन साइट पर जो है अपडेट हुआ है। तो ये होता है, लेकिन मेजॉरिटी जो होता है आपके एन एस टी आई कॉलेज में थर्ड राउंड की काउंसलिंग जब खत्म होती है पूरी तरह से, उसके बाद आपके जो है फाइनल एडमिशन स्टार्ट हो जाते हैं। तो चलिए मैं आप लोग को बताता हूँ क्या प्रोसेस है। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी लोगों को पता है छब्बीस तारीख को जो है provisional admission आपके थर्ड राउंड काउंसलिंग के खत्म हो जाएंगे। उसके बाद दोस्तों दो या तीन दिन आपके जो है चलेंगे transfer round, first round counselling के ट्रांसफर राउंड चलेंगे। इस ट्रांसफर राउंड के बाद जो भी आपका जो आखिरी टाइम बचेगा उसके बाद आप जो है थर्ड राउंड काउंसलिंग खत्म हो जाएगी। आपको स्पॉट राउंड काउंसलिंग से मतलब नहीं है, आप जो है इसी इसी जो है वीक, इसी जो है अगस्त के लास्ट वीक, मतलब आखिरी में कह लीजिए तीस अगस्त तक या फिर एक दो तीन अगस्त तक आप अपना जा करके फाइनल एडमिशन ले सकते हैं। चाहे कॉलेज की तरफ से आपका नोटिफिकेशन आया हो चाहे नहीं आया हो, आप जाकर अपना फाइनल एडमिशन ले सकते हैं दोस्तों। क्योंकि दोस्तों एक टेंटेटिव डेट आपके जो है सेशन की आपके चार सितंबर जो है डिसाइड की गई है, डिसाइड है, लेकिन ये दोस्तों ऑफिशियली नहीं है, ये टेंटेटिव है, इसलिए मैं इस पर ज़्यादा फोर्स नहीं कर रहा हूँ। चार सितंबर से आपके सेशन को स्टार्ट करने की एक टेंटेटिव नोटिस आई है, लेकिन वो ऑफिशियली पेज पर नहीं है, इसलिए मैं आपको शो नहीं कर रहा हूँ। लेकिन हाँ, अगर ये टेंटेटिव डेट आपकी एग्जैक्ट डेट होती है आपके सेशन की, तो आप लोग को इससे पहले जो है एडमिशन ले लिया जाएगा आपका। और दोस्तों इसके बाद भी अगर जो बच्चे चार तारीख को नहीं जा पाते हैं, चार तारीख को नहीं जा पाते हैं, आपके जो है पाँच तारीख, पाँच तारीख को पहुंचे, छः को पहुंचे, सात को पहुंचे, फिर भी उनका जो है एडमिशन हो जाएगा। ये कहने का मतलब नहीं है कि आप चार को ही है सेशन स्टार्ट, उसके बाद जाएंगे तो आपका एडमिशन नहीं होगा। आपका एडमिशन होगा क्योंकि आपने provisional admission ले लिया है उस कॉलेज में, तो आपके लिए सीट फिक्स हो गई है। बस आप जितना लेट लेंगे दोस्तों, क्योंकि आपको अस्सी परसेंट अपनी अटेंडेंस मेंटेन करनी है, तो आपके जो छुट्टी होगी वो कम होती जाएगी। तो इसलिए दोस्तों आपको एडमिशन जो है टाइम से ले लेंगे तो आपके जो है अस्सी परसेंट होने में दिक्कत नहीं होगी और आपको छुट्टी भी एक साल में प्रॉपर मिल जाएगी। तो इसीलिए दोस्तों आपका जो थर्ड राउंड काउंसलिंग जैसे ही स्टार्ट होगा, आप अपने जो है फाइनल एडमिशन के लिए तैयार रहिए। आप अपने जो है इंस्टीट्यूट में जा करके अपना फाइनल एडमिशन ले सकते हैं। चार तारीख से जो संभावित आपके जो है सेशन है वो भी आपके लिए जो है आ जाएगी बात। और एक चीज़ और दोस्तों मैं सिंपली बता दूँ, जैसे ही आपके थर्ड राउंड काउंसलिंग कंप्लीट होगी आपको जो है निमी की इसी साइट पर जहाँ पर हम उपस्थित हैं अभी, जहाँ पर हम आपको ये वीडियो बता रहे हैं, यहीं पर आपके जो है एडमिशन फाइनल एडमिशन से रिलेटेड आपके लिए जानकारी आ जाएगी। एक जो नोटिफिकेशन है वो निमीज की तरफ से जारी कर दिया जाएगा। तब तक दोस्तों आप अपने जो है फाइनल एडमिशन के लिए सारी जानकारी आपको जो है मैंने दे ही दी है, आपको क्या करना है आप उस सारी चीज़ों की व्यवस्था करते रहिए। एक चीज़ और, जब आपका फाइनल एडमिशन होगा तो बहुत बच्चे काफ़ी दूर से आते हैं तो वो अपना सारा सामान लेकर आते हैं, तो वो सारा सामान लेकर आएंगे। हॉस्टल क्या है, कैसे मिलेगा, वो मैं आपको नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो में ऐसे ही बता करके मैं आपको बता दूंगा बना करके। तो ऐसा आप लोग जो है आप ज़्यादा परेशान ना होइए, बस आपका फाइनल एडमिशन इसी जो है थर्ड राउंड काउंसलिंग खत्म होने के बाद जस्ट स्टार्ट हो जाएगा। आप स्पॉट राउंड काउंसलिंग जो है फाइनल एडमिशन के बाद भी जो है होती रहती है। और एक चीज़ और, आप लोग ये भी डाउट मन में मत लाइएगा अगर आप जो है एडमिशन फाइनल नहीं लेंगे तो नहीं होगा, आपका एडमिशन होगा, वो आपको आप ही को जो है जो है आप आप ही लोगों को जो है उसका जो है नुकसान उठाना पड़ेगा। जितना लेट आप अपना फाइनल एडमिशन लेंगे, आपके रजिस्टर में, आपकी बायोमेट्रिक में लेट अटेंडेंस लगेगी और अटेंडेंस लेट लगने के बाद आपका जो है अटेंडेंस जो है अस्सी परसेंट के लिए आपको कम छुट्टी मिलेगी साल भर में, यही रीजन है। बाकी और आप परेशान मत होइए। बाकी और आपको कोई जानकारी चाहिए, आपके मन में कोई डाउट है, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम अपने telegram group का लिंक दे देंगे, वहाँ से telegram group ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पर आप हमसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं, डायरेक्ट एसएमएस कर सकते हैं हमें। तो दोस्तों अब वीडियो को यहीं एंड करेंगे। आई होप, आशा करते हैं आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे। बाकी दोस्तों चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को मेक श्योर जरूर सब्सक्राइब करिएगा। Thank you for watching दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।